Most respectfully sheweth का क्या मतलब होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Most respectfully sheweth जो है वो किसी भी पेटिशन को या कोई रिक्वेस्ट हम किसी कोर्ट को देते हैं या किसी बड़े अधिकारी को देते हैं तो उसमें इसका इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि आजकल इसका इस्तेमाल कम हो गया है, पहले जो पुरानी जो इंग्लिश थी उसमें ज़्यादा ही इस्तेमाल इसका हुआ करता था। तो इसको हम थोड़ा और डीप में समझ लेते हैं। The phrase most respectfully sheweth is a formal and somewhat archaic way to begin a written request or petition, often used in legal documents, formal letters और historical writings. यानी कि कोई भी हम किसी को अर्जी देना चाहते हैं, यानी कि कोर्ट में कोई पेटिशन देना चाहते हैं या कोई लीगल डॉक्यूमेंट में कोई हम रिक्वेस्ट करना चाहते हैं या उसकी शुरुआत करते हैं लिखने की, या हिस्टोरिकल राइटिंग्स में जब हम कोई चीज़ लिखना शुरू करते हैं एक रिक्वेस्ट के साथ, तो उसमें इस तरीके से लिखकर शुरू किया जाता है। यानी कि इसका कोई विशेष मतलब नहीं होता, मतलब यही होता है कि भाई आप सामने वाले को या कोर्ट को इज्जत देते हुए ये बात जो है वो लिख रहे हैं। It is a polite and respectful way to introduce the purpose और सब्जेक्ट ऑफ the document. यानी कि किसी भी जो ऐसा लेटर होता है जो कोर्ट को लिखा जाता है, राजा को लिखा जाता है या किसी बड़े अधिकारी को लिखा जाता है, तो उसके प्रति जो है उसका सब्जेक्ट लाइन लिखने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि sheweth का इस्तेमाल किया जाता है। इसके लिए कुछ एग्जाम्पल सेंटेंसेस और एग्जाम्पल्स आपके स्क्रीन पर दिए गए हैं जिन्हें आप पढ़ सकते हैं और इसको और अच्छे से समझ सकते हैं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।